नमस्कार आदाब, इस वक्त मैं मौजूद हूँ खुटहन थाना क्षेत्र के बेसहूपुर गांव में। इनका एक मामला, इनकी एक बहन थी जिनका नाम था शांति, उम्र अड़तीस साल, जिनका शादी हुआ था सन 2002 में सिगरामऊ थाना क्षेत्र के करनपुर गांव में। इनको 10 तारीख को इनकी बहन के साथ इनके जो जीजा लगते हैं उनको जान से मार दिए, इनका आरोप है। इनको 11 तारीख को लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे इनको जानकारी होती है, फिर सिगरामऊ की पुलिस बॉडी को बरामद करके पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। अब जानने का प्रयास करते हैं क्या है पूरा मामला। फिलहाल शांति के दो पुत्र हैं, एक पुत्र की उम्र लगभग 16 वर्ष, एक पुत्र की उम्र लगभग 12 वर्ष। एक का नाम है आयुष और दूसरे का नाम है प्रिंस। फिलहाल इनके जो दीदी जो दीदी और उनके जीजा जीवन यापन करने के लिए भांडूप में रहते थे, वहीं अपना घर गृहस्थी चलाते थे। इनकी दीदी यहाँ आई थी, किस बात को लेकर विवाद हुआ जानने का प्रयास करते हैं।
पूरा परिवार
ये थाने पे तहरीर दिए हैं, हत्या के 302 मुकदमा दर्ज कराए हैं। इनसे पूरी जानकारी लेते हैं क्या है पूरा मामला। क्या नाम है आपका?
हरिश्चंद्र पाल,
हरिचंद पाल जी, गांव को क्या नाम है?
बिसोहपुर।
बेसहूपुर। क्या मामला था और एप्लीकेशन क्यों थाने पर आप दिए थे सिगरामऊ?
मेरी बहन भाई ख़त्म हो गई थी, हमको सूचना मिला, मैं भी गया वहाँ पे और उधर से लाश आई थी तो सिंगरवा सब कुछ जो वहाँ का मतलब हुआ, हमारे मतलब हम भी अपने एस ओ सर से बात किए, एस ओ सर हमारा जो है
हम्म, हम्म। किस प्रकार की घटना वहाँ हो गई?
भाई घटना स्थल पर हम सब गए ही नहीं, पहुँचे नहीं, हमको बराबर पता ही नहीं है क्या मैटर हुआ था, क्या वहाँ नहीं हुआ था।
हम्म,
जब मैं यहाँ से साढ़े ग्यारह बजे दिन में, सुबह में साढ़े ग्यारह बज रहा था लगभग, हमारे पास सूचना मिली, वो भी हमारी सिस्टर थ्रू मिला हमको, दूसरा हमारी सिस्टर की गई है, वहाँ से हमको मिला तो हम भी अपने घर पे अपनी माँ बाप से सब बताए, अपने भाई बंधुओं से, तो हम भी गए यहाँ से, लगभग साढ़े बारह बजे पहुँचा मैं।
हम्म।
तो मैं पहतिया पुल के मतलब उनसे दो किलोमीटर पहले एक पहतिया पुल पड़ता है, तो मैं वहाँ पहुँचा तो उधर से मतलब एस डी एम सर और जो है मान लीजिए उधर सी सी I D कुत्ता भी गया था और और जो है मान लीजिए एस पी सर भी शायद आए थे। तो ये सब अपना जो है चले आ रहे थे। हमको भी सूचना मिला कि भाई लाश थाने पहुँच चुकी है। मैं थाना पर वहाँ गया, उसके साथ बाद में मैं अपना वहाँ सब कुछ पूछा था, से अपना बातचीत हुई, तो मैं अपना वही केस लिखवाया वहाँ पे, एप्लीकेशन दिया।
तो किस प- किस प्रकार से चोट वहाँ लगी थी उनके सर में?
उनके सर पे तो ऐसा चोट लगा था जैसे किसी मतलब हथौड़ा उथौड़ा से या वजनदार कोई चीज़ हो मार दिया, ये पूरा खपड़ो ही फट गई थी यहाँ से।
उसके बाद आपके जीजा कहाँ हैं?
वो फरार हो गए।
हम्म। तो कहीं कुछ बता रहे थे कि फ़ोन से बात हुई थी, अपने पिताजी से बात किए, बॉडी को घर के अंदर रख कर ताला मार कर फरार हो गए।
नहीं देखिए, हमको तो नहीं पता है, लेकिन जो वहाँ लोग उनके मतलब गांव वाले या ग्राम प्रधान उनके या एसओ सर थ्रू या मतलब प्रशासन थ्रू जो हमको मतलब सूचना मिली है, इस हिसाब की मान लो वो तो लगभग बता रहे थे कि उनका एक भाई था चचेरा, जिसका नाम राजेश पाल है, वो और महेंद्र पाल, ये दोनों लगभग साढ़े ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक दोनों आदमी बातचीत किए हैं बैठ के। और राजेश पाल ने बता रहे थे कि वो दारू भी पिया था, नशे में था वो। तो साढ़े ग्यारह बजे के बाद बताया वो बारिश होने लगी, वो अपने घर में चले गए, मैं अपने घर में चला गया। उसके बाद जो है भाई रात में बारह बजे के बाद लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक तो हमारे छोटे बच्चे के पास फ़ोन किए। हमारा छोटा लड़का जो है इस समय दिल्ली में है, यहाँ से गया था छुट्टी के समय पर अपना घूमने के लिए गया था, तो दिल्ली में आज भी मौजूद वहाँ है। तो मेरी बहन उसके पास फ़ोन की थी लगभग साढ़े ग्यारह बारह बज रहा था, लगभग इतना समय हो रहा था।
उसी दिन दस तारीख को।
हाँ हाँ, दस ही तारीख सोमवार का दिन था। वहाँ पे मेरे सिस्टर का लड़के का बर्थडे था, बच्चे को वहाँ बर्थडे था, वो सब बर्थडे मना रहे थे। इसको भाई पता होगा या नहीं पता होगा, अपना उस समय फ़ोन की थी, इसका मतलब इसको पता था। शहर में आप सब जानते हो सिटी है, वहाँ तो लेट भाई सब कुछ प्रोग्राम होता ही है। तो हमारा लड़का हमसे मुझसे फ़ोन की जब वो सुना है सूचना कि ऐसे ऐसा घर पे बुआ के साथ हमारे मतलब ऐसा हो गया केस, तो हमारे पास फ़ोन किया, बोला कि पापा मैं तो बुआ से लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे बात किया हूँ, हमारे पास फ़ोन की थी वो। तो मैं बोला चलो भाई ठीक है। तो वही गैस हम भी लगा रहे हैं, मतलब जो कुछ कांड हुआ है बारह बजे के बाद ही हुआ है। तो अब भाई जो उनके गांव वाले या प्रधान, ग्राम प्रधान बता रहे हैं हमको, भाई उस बात की हम भी मान करेंगे, क्योंकि हम मैं वहाँ मौके पर था नहीं, और हमारे न जाने पहले लाश भी वहाँ से उठ गई है। हमारा हमारे पिताजी, हमारा बड़ा लड़का जो इस समय रामगंज में सुपरवाइज़र है, ये दोनों मतलब वो भी रामगंज ड्यूटी में था। वहाँ जब सूचना पाया अपने अधिकारी से एप्लीकेशन मतलब छुट्टी लेकर आया, तो आया जब हमारे पिताजी हमारा बड़ा लड़का वहाँ पहुँचा तो सब की पैड में अपना प्रशासन लोग भाई की पैड पैक कर चुके थे।
अच्छा ये बताइए हरिचंद जी, लगभग 21 वर्ष हो गए शादी, कभी ऐसा कुछ बातचीत आपकी बहन कुछ बताई हो?
नहीं नहीं नहीं, कभी कोई उनका शिकायत मेरे पास आया ही नहीं है कि तुम्हारी बहन का शिकायत है कि तुम्हारे बहनोई का शिकायत है। कोई शिकायत आज तक नहीं है मेरे पास ऐसा।
तो अचानक इतनी बड़ी कदम उठाना,
अब भाई वो समझे क्या एक एक मैटर बना। उसके एक दिन पहले तो मैं सुन रहा हूँ कि उनको ले गया मार्केट कराया कराया पायल खरीदा, कान बाली खरीदा, मतलब जो होता नहीं है कान वाला, इसको खरीदा वो दोनों अपना दोनों आदमी जाके। उसके बाद सोमवार को मैं सुन रहा हूँ वो सुजानगंज गौरी शंकर गए थे, सुजानगंज गौरी शंकर गए थे और वहाँ से लगभग पाँच बजे आए।
इतना प्रेम और अचानक घटना।
वो भी उनका एक चचेरा भाई था अच्छे लाल, अच्छे लाल हमसे बता रहा था, उसकी औरत भी गई थी, मेरी सिस्टर भी गई थी, तो सब वहाँ से पाँच बजे आए। ये भी सूचना हमको मिली है।
अब भाई जो वहाँ के लोग बता रहे हैं, रात में लगभग बारह और बजे के बाद उनको मार के, वो भी बेसूद बेसूद मतलब आप जान रहे हो, बेसूद को मतलब ये होता है कि भाई बिना कपड़े का उसको वहाँ पे छोड़ा।
बिना कपड़े का।
और जिस हिसाब से मतलब ये दिखाई दे रहा है भाई, दर्दनाक तो है ही है। अब कैसे वो क्या किया रात में, अब वो जाने।
उसके बाद बॉडी को घर में ताला मार के
हाँ, बॉडी को ताला मार दिया और उसके बाद अपना फरार हो गया। वो भी मतलब वहाँ के उनके गांव वाले, उनके पड़ोसी लोग ये बताए कि मतलब कोई जायसवाल है, नाम तो मैं नहीं जानता हूँ भाई, जाते समय मिले वो, वो कुछ बोले लेकिन वो कुछ बोला भी नहीं, जवाब नहीं दिया।
जवाब नहीं दिए। तो उसके बाद पुलिस लोकेशन वोकेशन क्या आप बता रहे थे वो?
हाँ, तो ये सब अपना सर्विलांस में डाले हैं प्रशासन लोग। हमसे यशो सर बताए, उसका नंबर तुरंत डाल दिया गया है। डाले तो मान लो लगभग साढ़े हाँ, नहीं नहीं सॉरी, साढ़े तीन बजे हम सब वहाँ बैठे थे, मेरे सामने ही मतलब फ़ोन लगा, उसका फ़ोन लग गया तो सब तुरंत चेक किए तो इनको बनारस पास मड़ुआडीह है, हाँ मड़ुआडीह है, मड़ुआडीह में उसको लोकेशन मिला। तो गाड़ी मंगाए, लगभग यहाँ से गाड़ी भी आई चार बजे निकला,
हम्म हम्म
चार बजे यहाँ से निकला गाड़ी लेके अपना यशो मतलब टीम भाई गई वहाँ पे, जो गया होगा, हमको देखो पूरा नॉलेज नहीं कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
और उसके साथ में राजेश भी गए थे, ग्राम प्रधान भी गए उसको पहचानने के लिए।
हम्म हम्म हम्म।
तो जो है भाई मैं तो उस दिन सूचना पाया नहीं, क्या हुआ क्या नहीं हुआ।
नहीं, जैसे आपके जीजा आपको जानकारी मिली, आपके जो जीजा थे बनारस गए, फिर उनके पिताजी फ़ोन किए, वो क्या बात हो रही थी वही मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि क्या आप उनके पिताजी क्या पूछे?
नहीं नहीं सुबह में,
जैसे वो बनारस गए तो बनारस जब गए तो उसके बाद हाँ हाँ।
हाँ हाँ, अच्छा हाँ ठीक ठीक ठीक। जैसे वो यहाँ से मार के भागा यहाँ से भाई, हम सुने नहीं है, जो रिकॉर्डिंग में एसओ सर ने रिकॉर्डिंग किए थे उसको मतलब बात को मैं भी सुना, उसमें उधर से फ़ोन आया, उधर से फ़ोन आया तो मोबाइल मेरी सिस्टर थी वो, जो मेरा जीजा उसके पास मोबाइल नहीं थी, तो फ़ोन उठाया जब आई आईबरन पाल नाम है उनके पिता का, तो फ़ोन उठाया मेरा बहनोई, तो बोल रहा है कि बोले कहाँ हो, तो बोला कि मैं बनारस में हूँ। बोले वो कहाँ है, तो बोल रहा है कि उनको तो मार डाला, जहाँ के जहाँ थी वहाँ पहुँचा दिया हूँ। तब वो भी बोले कि तू कहाँ, तुम कहाँ हो, तुम कहाँ जा रहे हो, तो बोल रहा है कि मैं बनारस पहुँच चुका हूँ, अब मैं कहाँ जाऊँ हमको कोई पता मेरा नहीं है। उसके बाद शाम को मतलब उस दिन तो हम सब ले गए वहाँ से लाश, मतलब लाश अपना भिन ले निकल गए वहाँ पोस्टमार्टम कराए। उसके बाद जो है राम घाट वहीं बगल में पड़ता है, राम घाट जला दिया। जला के लगभग ढाई तीन बजे रात हम सब आए। भाई हमारे यहाँ भी नात रिश्तेदार गांव देश सब आने जाने लगे, हम भी नहीं जा पाए थाना पे। थाना पर लगभग मैं आ, कल कल लगभग मैं साढ़े तीन या चार बज रहा था, मैं पहुँचा था। वहाँ हमको छोटे दरोगा सर मिले भाई, तो वहाँ बातचीत हुई हमारी। तो उसके बाद बताए, मैं उनसे पूछने लगा, हम कहा सर क्या हुआ उसका? बोले कि अरे यार वहाँ तक तो टीम पहुँची थी, लेकिन कोई मतलब साढ़े पाँच बजे उसका मोबाइल ही स्विच ऑफ हो गया, कोई लोकेशन नहीं मिल पाया।
मतलब अभी आपका जीजा फरार है, उसके ऊपर आपने 302 का धारा लगवा दी है, तो कार्रवाई क्या चाहते हैं आप?
हाँ अभी फरार है। हाँ लगवा दिए जी। कार्रवाई मैं चाह, चाहता हूँ सर उसको पकड़ के जल्दी से जल्दी भाई अरेस्ट किया जाए, उसका बयान किया जाए,
क्यों मारा?
क्यों मारा, कैसे मारा, और कोई साथ था क्या अकेला था वो? भाई सच्चाई तो होनी चाहिए हमको। और देखिए सर, हमको ये नहीं है कि मतलब कि मतलब गलती आपका है, सज़ा और कोई भोगे, ये चीज़ मैं नहीं पसंद करता हूँ। गलती आपकी हो तो आप भुगतदारी उसका हो, आप भोगो, तीसरा आदमी नहीं। जो बयान कहेगा उसका आप मान करो, उसको कड़ी से कड़ी सज़ा दो। हम तो ये कहें उसको, हमारी पहली बात मेरी मांग ये है आजीवन कारावास हो उसका, आजीवन कारावास हो या फांसी हो, क्योंकि ये जान किसी का भी हो, जान बराबर ही होता है।
आप उनकी भाभी हैं, आपसे क्या बातचीत होती थी? आपका नाम क्या है?
मीला पाल।
कुछ बातचीत होती थी शांति से?
कभी नहीं होती, अपन शिकायत कभी न की हाँ लड़के बच्चे के अपने देखभाल करती रहें, खाते पीते रहें और का चाहते। लेकिन ऐसन कई दिहन बहुत घटना किहन। अब ओकरे आगे का बताई।
कहीं न कहीं आप लोगों को ये भी आता होगा कि वो जेल चला जाएगा, दो बच्चे हैं, कहाँ जाएंगे।
अब उनके दो ठो बच्चा हैं, कहाँ जाए, अपना जेल खटे सही है। अगर उनका घटना न किए होते तो काहे की गत होते।
लेकिन ये बहुत दुखद घटना है।
हाँ ही है, तो किसी का घर का भी बात हो।
तो आप उनके बड़े भाई हैं कि छोटे थे?
हाँ नहीं नहीं मैं बड़ा था उनसे।
बड़े। इस वक्त मेरे साथ ये मौजूद है हरिचंद पाल, इनकी छोटी बहन थी जिसकी उम्र अड़तीस साल थी। उसका शादी किए थे सिगरामऊ थाना क्षेत्र के करनपुर गांव में, लेकिन जिससे शादी किए थे वही हत्यारा निकला। इनका आरोप है, फिलहाल उसके ऊपर नामजदी तहरीर दिए है। सिगरामऊ की पुलिस 302 का मुकदमा भी दर्ज कर ले, उनको ढूंढ रही है, जल्द से जल्द गिरफ्तार करके कार्रवाई की जाएगी। इन लोगों का कहना है कि हत्या क्यों की, कितने लोग मिल के मारे हैं, पुलिस बारीकी से जांच करे, जो दोषी है उसके ऊपर उचित कार्रवाई की जाए। फिलहाल हमारी रिपोर्ट आपको कैसी लगी comment करके जरूर बताएं। इस वक्त मैं बेसहूपुर गांव में खुटहन थाना क्षेत्र है। जय हिंद।